10 जनवरी 2024 पौष अमावस्या के दिन कर लीजिएगा। तीन लौंग के इस प्राचीन काल के समय के महा उपाय को जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी। आपको मुक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप बन जाओगे करोड़पति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों, साल की पहली अमावस्या 10 जनवरी को शुरू होकर 11 जनवरी को खत्म होगी। बताया जा रहा है कि 132 वर्षों बाद एक ऐसी अमावस्या तिथि आ रही है जिसमें कुल बासठ तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिस दौरान की गई पूजा साधना क्रिया का पलट करके एक व्यक्ति को करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। हर साल की पहली अमावस्या को पौष अमावस्या के नाम से जाना जाता है। पौष अमावस्या 11 जनवरी गुरुवार को पड़ रही है। हिंदू पंचांग के अनुसार अमावस्या तिथि 10 जनवरी बुधवार रात आठ बजकर दस मिनट पर शुरू होकर 11 जनवरी गुरुवार को शाम पांच बजकर छब्बीस मिनट पर समाप्त होगी। स्नान व दान दक्षिणा का मुहूर्त सुबह पांच बजकर संतावन मिनट से लेकर सुबह छह बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। पौष माह में पड़ने की वजह से यह अमावस्या विशेष लाभदायी और शुभ मानी जाती है। इस दिन व्रत या उपवास रखने से और पूजा अर्चना करने से कई गुना अधिक फलों का प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु का पूजा पाठ करके भजन कीर्तन करने की परंपरा है। अमावस्या के दिन निर्धनों व जरूरतमंदों को दान दक्षिणा देने से पापों से मुक्ति मिलती है। इस दिन स्नान दान करने से पितरों पर आए संकट दूर हो जाते हैं और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। और दोस्तों, अगर इस दिन आप व्रत नहीं रख सकते हैं, आप किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, आप दान पुण्य नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद एक साथ प्राप्त हो और आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाए, आपके जीवन में इस अमावस्या के बाद आपको धन की प्राप्ति हो, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाए, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, तो बस इस दिन आप सही मुहूर्त पर तीन लौंग के उस उपाय को कर लीजिए जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। और सिर्फ इतना ही उपाय को इस अमावस्या तिथि को करने के बाद पूरे साल आपके घर पर धन का आगमन बना रहेगा। आपके घर पर जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आप जिस कार्य को भी पूरे साल में शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। यह लौंग का जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह एक ऐसा उपाय है जो सिर्फ साल की पहली अमावस्या तिथि के दिन किया जाता है। देखिए दोस्तों, अमावस्या की रात जो होती है वह सबसे ताकतवर रात होती है। इसीलिए आपने देखा भी होगा, तांत्रिक पंडित एस्ट्रोलॉजर पूरे साल अमावस्या की रात का इंतजार करते हैं और इसी रात वह सारे उपाय करते हैं, क्योंकि दोस्तों वेद पुराण में साफ साफ लिखा हुआ है, अमावस्या की रात किए गई पूजा साधना क्रिया कभी भी खाली नहीं जाती है। और अगर इस दिन आपने सिर्फ 3 लौंग के उस उपाय को कर लिया जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है, तो साक्षात आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद जरूर मिलेगा और आपके ही नहीं, आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कार सकारात्मक बदलाव आएगा। अब आप बार-बार सोच रहे होंगे कि लौंग का उपाय करके आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है, लौंग का उपाय करके एक ही रात में आपका जीवन कैसे बदल सकता है। तो देखिए दोस्तों, जो लौंग होती है उसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है। दूसरी तरफ अगर भगवान विष्णु जी की पूजा में लौंग का इस्तेमाल किया जाए, वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। और अगर आपने सिर्फ इस अमावस्या की रात 3 लौंग के उस उपाय को कर लिया जो हम आपको बताने जा रहे हैं, तो दोस्तों पूरे साल आपका भाग्य प्रबल रहेगा। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी और फिर आपके जीवन में आपको कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे, भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, माता लक्ष्मी की कृपा से इस अमावस्या तिथि के बाद आप करोड़पति बन जाए, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय भगवान विष्णु जी की, जय माता लक्ष्मी जी की। और इस वीडियो को जितने लोगों तक आप पहुंचा सकते हैं उतने लोगों तक पहुंचा दीजिए ताकि लोगों का भला हो सके। भगवत गीता में लिखा हुआ है कि अगर आप लोगों का भला करेंगे तो आपका भी भला होगा, इसलिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितने लोगों तक आप पहुंचा सकते हैं उतने लोगों तक पहुंचा दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है शुक्र ग्रह को मजबूत करने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप इस ग्रह के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, शुक्र ग्रह धन और संपदा का ग्रह होता है। जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति धन संबंधित जो भी निर्णय लेता है उस निर्णय से सिर्फ उसको फायदा पहुंचता है। यह ग्रह जिसका भी साथ देगा वह व्यक्ति अपने आप ही करोड़पति बन जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इस अमावस्या तिथि के बाद आपका शुक्र ग्रह हमेशा आपका साथ दे, आपके जीवन में जो धन आए उसमें वृद्धि हो, तो बस आपको यह करना है कि 10 जनवरी की शाम को आपको एक पीतल की कटोरी लेनी है, उसमें आपको 3 लौंग रख देना है और इस कटोरी को ले जाना है और अपनी छत पर आपको रख देना। इसको सिर्फ इतना उपाय आपको करना है। और 11 जनवरी की सुबह आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। नहाने के बाद इस कटोरी को उठाकर लाना है। आपको जिस कटोरी में आपने जो 3 लौंग रखा था, अभी 3 लौंग को आपको किसी भी लाल पेपर में लपेटकर अपने पर्स में रख लेना है।
सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस अमावस्या तिथि के दिन कर दिया, पूरे साल आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देगा। यह लौंग अभिमंत्रित हो जाएगी जो आपका शुक्र ग्रह को इतना मजबूत कर देगी जिसके बाद आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से सिर्फ आपको फायदा पहुंचेगा। यह एक प्राचीन काल के समय का महा उपाय है जो साल के पहले अमावस्या तिथि पर किया जाए तो इसका लाभ पूरे साल एक व्यक्ति को मिलता रहता है। दूसरा उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि पूरे साल आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके नवग्रह आपका साथ दें, आपके राहु केतु आपका साथ दें, तो पहले आप यह समझ लीजिए कि किसी भी व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। तो बस आपको एक छोटा सा उपाय करना है इस अमावस्या तिथि पर, और पूरे साल आपका भाग्य आपका साथ देगा। 10 जनवरी की शाम को आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। एक डिब्बा लेना है जिसमें हल्दी भर लेना है। जो हल्दी होती है दोस्तों, वह शुभ गुण का प्रतीक होती है। आपको 2 लौंग लेना है। आपके घर के पूजा घर पर आपको जाना है, जहां भी भगवान विष्णु जी की प्रतिमा रखी हो। सबसे पहले पूजा घर में आपको एक घी का दीपक जला देना है। 2 लौंग को और हल्दी के डिब्बे को आपको अपने हाथ में पकड़ना है। भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप आपको 11 बार करना है। भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी को 11 नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। अब इस 3 लौंग को आपको इसी हल्दी के डिब्बे में डाल देना है। इस हल्दी के डिब्बे को अच्छी तरीके से बंद कर देना है आपको, और अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस अमावस्या तिथि के दिन कर लिया तो दोस्तों, इस उपाय के बाद पूरे साल आपका भाग्य आपका साथ देगा। भगवान विष्णु जी की कृपा आप पर बनी रहेगी, आपके घर की बरकत होगी। आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा और फिर आपके जीवन में इस अमावस्या तिथि के बाद आपको कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। अगला उपाय है घर की बरकत का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके घर पर बनी रहे, तो दोस्तों इस अमावस्या तिथि पर सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार से लेकर घर के हर कोने में आपको एक एक घी का आपको दीपक जला देना है और हर घी के दीपक में आपको एक एक लौंग डालने से पहले जय भगवान विष्णु जय माता लक्ष्मी जी बोलना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो पूरे साल आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास बना रहेगा और जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत होती है।
उस घर की उन्नति होती है, उस घर पर देवी देवताओं का आशीर्वाद बना रहता है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं पूरे साल आपके घर पर धन की वर्षा हो, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर पर धन का आगमन पूरे साल बना रहे, आपके घर पर जो भी धन आए उसमें वृद्धि हो, तो बहुत छोटा सा उपाय आपको इस अमावस्या तिथि पर करना है। आपको सिर्फ यह करना है कि 10 जनवरी की शाम को आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां भी माता लक्ष्मी की कला चित्र रखी है, वहां पर आपको जाना है। सबसे पहले माता लक्ष्मी जी प्रतिमा के सामने आपको घी का दीपक जला देना है। एक लाल कपड़ा बिछाना है, उसमें आपको 4 लौंग, 3 कपूर और एक मुट्ठी धनिया रखना है। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, 4 लौंग, 3 कपूर और एक मुट्ठी धनिया आपको रखना है। इस कपड़े की पोटली बना लेनी है। इस पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप आपको 11 बार करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। इस पोटली को आपको ले जाना है और अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस अमावस्या तिथि के दिन कर लिया तो यह पोटली अभिमंत्रित हो जाएगी, जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगी। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर पर बनी रहेगी। और दोस्तों, वीडियो खत्म करने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा।